लोग सबाद चुनाओ छटफे चलन में प्रवेश कर चुका है छटफे चलन के लिए लगातार प्रचार किया जा रहा और इस दौरान अब औरंग जेब की इंट्री भी हो चुकी है सियम योगी आदितनाथ ने कहा है कि औरंग जेब की तरीके जजिया कर लागू किया जा सकता है जरसल उन्हों ने कहा कि विरासट टैक्स को इंडी गडबंदन लागू कर देगा मंच से उन्हों ने कहीं न कहीं इस बात को कहे करके अपने पच्छी माहल बनाने का प्रयास किय लेकिन जनता क्या सोचती है क्या वास्तों में जनता सोचती है कि विरासट टैक्स जैसा टैक्स कोई टैक्स अब वर्तमान हालात में लागू किया सकता है और क्या जनता उसके त्यार है या फिर ये पॉलिटिकल इस्टन्ट है लगाता है इसलिके कि बैयानबाजी हिंदू- संपत लेकर के दूसरों में बार दिया जाए या फिर के वाल ब्रहम प्रापहलाने का प्रयास है ऐसा है कि जो जाजियकर जैसे सद्दों का जो प्रयोग किया जा रहा है वैसे तो ये मात्र ब्रहम ही है अब ऐसा हमारे हिंदुस्तान की और इतनी जनता पढ़ी लिखी है कि अ इसलिए क्योंकि आने वाला समय जो है पहले भी पिसले दस वर्तों में लगा तार आप देख रहे हैं चार और विकास की गंगा बह रही है हर जगे छेतर में विकास हो रहा है और निशी तोर पर जहां से भी जो भी जिलाएं आती है तुरं तुस पर फालो किया जाता है उस सरकार बर्ण रही है तो जजिया कर देशी बात की वाति क्यों किया रही कि यो बाटने का प्रियास के जारा लोगों को वोट रही है तो वो तो कहें गे तो कहेंगे कि इस तरह से टेक्स लगाएंगे मतलब एक तरफा वोट अपना गिरे अपना हिंदू का और हिंदू-Muslim आई है मैं मैटारो कुछ नहीं है ऐसी कोई बात नहीं है बागी बाटने के लिए सवर कुछ नहीं है बागी ऐसा कोई टेक्स लगना मिनियों फिर कुछ बताने की ओरोत नहीं किसी को हर चीज दिख रही है जो भी अपना काम हो रहा है पुरे अपने देश में पुरे अपने हिंदूस्तान में जो भी काम हो रहा सब दिख रहा है तो उसमें किसी को बताने की ओरोत नहीं है इनको दिख रहे हैं इनको देकर के लगता है कि कर जाएगी आरे करने चाहिए भीजेपी को और क्या अच्छी रहेगा भीजेपी बढ़ी हां काम कर रही है हिंदु मुसली में बातने के लिए लगातार भयान बाजी भी कर रही है अरे उससे कोई फरक नहीं पड़ता पहला जो काम हो रहा है अच्छे हो रहा है अच्छे लेकिन वो तब नहीं आता था जब यह मोधी सरकार आई है जब यह अभियान नहीं आता है और पहले उनकी सरकार में अभियान आया ही करता था अभियान आया करता था तो हम रहात मिली लोगों को व्यापारियों को आपको लगता है रहात मिली है और क्या सोचते क्या सोचते आप बताएं किया सोचते सरकार को लेगर के और वाकई में जो बैयानवाजी हो रही है उसे किसका फाइदा होने वाला है तो विपच का एक काम है कि किसी तरीके हम जनता को ब्रह्म में डाल सके तो आज जिस आप से भारत्री जनता पार्टी के जो मुखियां है माने निये को देखते वे जनता सब समझ चुकी है जिस तरह विपच कई चुटकलू वानेज लेकर जो भ्रह्म फहला रहा है उस भ्रह्म में हमारे देश की जनता आने वाली नहीं है जिस तरह मोदी जी धरातल में उतरकर कार कर रहे हैं उसको देश की जनता हर चीज को समझ चुकी है क बताइए क्या लगता है कि वाकई में इस बार अपकी बार 400 पार क्या लगता है राहूल गांदी रक्षिर श्यादों कुस इंपैक्ट डाल पाएंगे जो बैयानबाजी उनकी तरफ से हो रही है कुछ असर पड़ेगा इसका कुछ नहीं असर पड़ाएगा आएगी वीजेप सब्सक्राइब कर रामंदिर 370 और विजो विकास हो रहा बड़े बड़े हाईवे बंद है और सब घरीबों को राशन मिल रहा है क्या है उपड़े हैं सब बजारे चल लहीं अपना क्या है बढ़े हैं मोधी जी कि हम तो किते मोधी जी की सरकार फेरा हुए एक बार पिर किसको फाइदा होता दिक रहा है इस सबीघी की सरकार पाहुत मत से आ रही है इसलिए क्योंकि उन्होंने सब्सक्ता बढ़े कि अद्धार चीह हैं हम लोग के लिए भी काम हुए च्छ और हैं मोधी जी की सरकार में योगी जी जो कर रहा है वो भी बैतरी हिन कर रहा है और कुछ आपको इस तरीके के बैयानवाज़ क्या ज़रूरत है कोई ज़रुषत नहीं है। होई-टाव है काम ही है जो भूम्न बित भाता है कि नंहीं को देखा कौन सबसे बड़ा समस्या तो यह इनके साथ इन लेकिन सरकार तो विलालेनिक बनेगी, पूर्ड वहमत से बनेगी, बस यह ही चाहेंगे. क्या कुछ ऐसे काम है जिसके विजिए आपको इतना विश्वास है? काम तो उन्होंने, जो साथ मैं नहीं देखने, जो काम हुए है, इसलिए बहुत सारे काम है, जो होने है, काम तो पहुत सारे, लेस्वे सारे काम होने है, अप लगे, पारियों कितनी समस्यां वही है? काफी समस्यां सॉल्फ हुई है और बीजेपी सरकार में हमको बहुत रहात मिली है इन सब चीजों पर यह कहने की बात बीपच कुछ भी कहता रहे लेकिन बहुत प्रॉफेट है उसके अब जो ऑनलाइन सेवाएं चल रही है और जो हम लोग को से थोड़ा समस्या तो ही देखि का सरी विपच है उसको कोई ना कोई तो मुद्दा चाहिए ना डेली कोई ना कोई नया मुद्दा उठाते हैं वो लोग तो उससे जंता को कोई फरक नहीं पड़ता है अपकी बार बीजेपी सरकात जी कुछ और लोग भी हमारे साथ में उनसे बात कर लेते और जी थोड़ है तो फिली तो इस देने चाहिए कि कम से कम जो आलाइन चल रहा है इस पर थोड़ी से रहाद देव है कि जो मार्केट में थोड़ा व्यापारी परसान है इस चीज को ले करके उसके कुछ नियम ऐसे निकालें कि जिसे थोड़ी से रहात मिलें हम सब खुड़ को हम लोग पूरी पूरे दिन बैठते हैं दुकान लगाते हैं बैठते हैं जब मार्केट में कष्टवन नहीं होगा तो किसके हाँ समान बेचा जाए है अई शाभी के साथ में सब चीज जुड़ी हुई है तो हम यह चाहते हैं गौर्मिन को पूरा हमारा शपोर्ट है पूरी विश्वनात पूरा मंदिर बना है उसके बाद महा कालेश और वहां के पूरी बाइट बना है और मोधी जी का काम बहुत अच्छा है जो कि पूरी तरीके से हम उससे संटुष्ट है हम चाहते हैं मोधी सरकार जी के सरकार बनेगी बनेगी इसमें कोई भी दोराय नहीं अच्छ में बैठा है वो तो बोले गई वो तो चाहेगा कि इनकी गौर्मिंट बन नहीं तो इसमें कोई ऐसा अपजस लगाए जिसमें पुछ गुमरान नहीं होगी पूरा एक मन बन चुका है पबलिक की एक दालना है कि बीजेपी की ही गौर्मिंट बननी है यह अमनों की पूरी तडीके मोदीजी के साथ मे है हमेशा साथ में रहेंगे कानपुर के लगोंगों की रहा है कि विरास्त टैक जैसी बात पर यकीन नहीं करते है वेड़ने तम्री सिंगी साथ, श्यम्तिवारी, नियुजिश्टेट कनपूर.